है पिरान कलियर। तो कौन होगा कलियर में और मुद्दे क्या होंगे, जनता से पूछेंगे और जवाब देंगे जनप्रतिनिधि।
जो व्यक्ति एक क्षतिग्रस्त पुल पर माल नहीं डलवा सकता, पुल कैसे बनवा देगा?
सबसे पहला मुद्दा तो ये आता है कि हमारे विधायक जी गायब कहाँ हैं कुर्सी से।
पुल की स्थिति क्या है ये जनता आपको बता रही है, जवाबदेही किसकी है ये बताया आपको।
जो फुरकान विधायक की योजना में दस साल में पुल नहीं बन पाया, तो क्या चीन की दीवार पर काम करने जा गए हैं?
जो इनके पूर्व मुख्यमंत्री हैं हरीश रावत जी, वो अपना पहाड़ी क्षेत्र छोड़कर हरिद्वार ग्रामीण से क्यों चुनाव लड़ते हैं साहब?
जब सब कुछ बीजेपी को करना है तो बीजेपी का विधायक बनाइए यहाँ से।
जिन्होंने तीन बार अपने मुख्यमंत्री चेंज कर दिए हो, वो क्या विधायक बन के करेंगे जिनकी सत्ता अभी है?
कलियर विधानसभा में इस बार किसका सिक्का चमकेगा, आज सवाल यही है। नमस्कार, आप देख रहे हैं Kissa Kursi Ka, मैं हूं आपके साथ तिलक चावला। आज हमारी मुहिम देवभूमि के दंगल में आ पहुंची है पिरान कलियर। कलियर विधानसभा, इसका अपने आप में एक अस्तित्व, एक अपनी पहचान है। कलियर विधानसभा सीट पर किस्सा कुर्सी में आज जनता भी होगी, आवाम और साथ साथ जनप्रतिनिधि भी होंगे। सवाल और जवाब किस्सा कुर्सी में आज सीधे तौर पर हम बात कलियर विधानसभा की करेंगे। कलियर विधानसभा जहां पर कांग्रेस ये दावा करती है कि ये उसका गढ़ है, क्योंकि दो बार से विधायक उनके हैं, और साथ ही साथ बीजेपी इस बार किसी भी हाल में कांग्रेस के विधायक फुरकान साहब की जीत की हैट्रिक, यानी कि विधानसभा जाने का रास्ता ब्रेकर के जरिए लगाना चाह रही है। तो कौन होगा कलियर में और मुद्दे क्या होंगे, जनता से पूछेंगे और जवाब देंगे जनप्रतिनिधि। सबसे पहले जनता का बहुत बहुत स्वागत है किस्सा कुर्सी में, आप सबका बहुत बहुत स्वागत। और आपको बता दें, आज इस कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे हमारे साथ जो चेहरे जुड़ेंगे, आम आदमी पार्टी से इंजीनियर शदाब आलम, जो कि चेहरे हैं आम आदमी पार्टी के यहां पर, आपका बहुत बहुत स्वागत। जय भगवान हमारे साथ बीजेपी के चेहरे और बीजेपी से यहां पर रण में ताल ठोक सकते हैं। साथ ही साथ कांग्रेस के विधायक प्रतिनिधि नदीम साहब मेरे साथ मौजूद है, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरुआत, क्योंकि सत्ता में जो होता है जवाब उससे लिया जाता है, लेकिन मसला विधानसभा का है तो कलियर में विधायक फुरकान साहब हैं। फुरकान साहब भले ही गायब हैं, कार्यक्रम का हिस्सा नहीं है, लेकिन शुरुआत में आपसे करूंगा। फुरकान साहब जीत की हैट्रिक लगाएंगे कि नहीं?
बिल्कुल इंशाल्लाह, बहुत बहुत ज़्यादा मार्जिन से चुनाव जीत रहे हैं विधायक जी, और उन्होंने काम किया है, इस भरोसे पे चुनाव जीतेंगे।
ये कह रहे हैं कि जीत की हैट्रिक लगाएंगे विधायक जी ने क्योंकि काम किया है। यहीं से मेरा सवाल शुरू होता है। अब आप मुझे बताएंगे और कलियर की आवाम को बताएंगे कि विधायक जी ने कौन से ऐसे तीन काम किए हैं अपनी विधानसभा में जो मील का पत्थर है, क्योंकि दो बार से वो विधायक हैं।
जी, एक तो सबसे बढ़िया, सबसे जो बड़ा काम किया है यहाँ पे, यहाँ स्वास्थ्य सुविधा की बहुत कमी थी, तो कलियर में एक बड़ा हॉस्पिटल जो है बनकर तैयार है, उसकी बिल्डिंग भी तैयार है। ये विधायक जी की बहुत बड़ी उपलब्धि है। दूसरा, ये दो पुल हैं कलियर में, क्रॉसिंग को लेकर बहुत बड़ी दिक्कत थी, तो एक पुल तैयार हो चुका है और दूसरा पुल तैयार है यहाँ पर। और तीसरा, यहाँ जो जितनी भी कलियर की, पहले हम यहाँ आते थे तो सड़कें बहुत ज़्यादा ख़राब थी, व्यवस्था बहुत ज़्यादा ख़राब थी, इतना इतना गारा रहता था, मतलब धसन, वो सारी जो है सड़कें जो है दुरुस्त की विधायक जी ने। जी।
ये तीन काम, तीन उपलब्धि गिनवा रहे हैं, तीन उपलब्धि। लेकिन साहब मैं तो आया तो चार किलोमीटर लंबा घूम कर आना पड़ा मुझे, चार किलोमीटर लंबा। कितने साल से ये पुल बंद है?
नहीं, कार्य चल रहा है पुल, ये कार्य चल रहा है।
ये आपकी उपलब्धि है ना, कितने साल से बंद है? कितने साल से साहब बंद है ये?
पचास साल से एक ही पुल था, अब यहाँ चार पुल हो गए हैं।
चार पुल हो गए, लेकिन बंद कब से है साहब? मेरे को तो चार किलोमीटर में इतना लंबा रास्ता काट के आया।
ये, ये जो पुल बंद है, ये पांच साल से पुल बंद है, ये बीजेपी की गवर्नमेंट की वजह से बंद है।
अच्छा, विधायक आपके और उपलब्धि आपकी, लेकिन बंद है तो बीजेपी गवर्नमेंट की वजह से बंद है। तो ये कह रहे हैं कि सबसे बड़ी उपलब्धि हमारी क्या है? भगवान जी ये कह रहे हैं कि पुल आपने रुकवा दिया, और आप कह रहे हैं कि भैया विकास का पहिया डबल इंजन की सरकार। अब मुझे ये बताइए कि भैया कलियर का जो मुद्दा है, ये कह रहे हैं कि हमने उपलब्धि हासिल की। अभी तो मैं तमाम उपलब्धियों पे आऊंगा, आपकी क्या सोच, आपका क्या नजरिया?
मेरी सोच यह है, हमारे माननीय फुरकान अहमद जी, तो मैं खड़े खड़े बताता हूँ ना, मैं जनता है तो पिछले दस वर्ष से विधायक है यहाँ और पिछले पांच वर्ष से मंत्री रहे हैं, उनकी गवर्नमेंट की सरकार थी यहाँ, तब तो वो कुछ कर नहीं पाए पुल का। अब अब हमारी सरकार वो दोष देते, जबकि हमारी सरकार ने ये पुल बनाई है। अगर उन्हें बनाना था पिछले पांच वर्ष पहले बनाते पुल। वो जो भी कुछ हो रहा थोड़ा बहुत अभी भी जो वो हमारी सरकार बीजेपी गवर्नमेंट यहाँ Uttarakhand में है, उसी वजह तो हो रहा थोड़ा बहुत।
लेकिन इन्होंने तो तीन उपलब्धियां गिनवाई है भगवान जी।
अब वो तो जनता बताएगी, देखो मैं नहीं बताऊंगा उस बात को कितनी उपलब्धि है। मैं तो ये मेरा कहना यही है कि वो पांच वर्ष तो मंत्री रहे हैं और सरकार उनके मती आपको पता ही, पीढ़ी आप अभी तक भूले नहीं होंगे, उनका प्रेशर था, बनवा सकते थे पुल, लेकिन वो नहीं बना पाए। और पिरान कलियर हमारा विश्व प्रसिद्ध तीर्थ स्थान है, उसकी स्थिति यह है कि आप पांच किलोमीटर घूम कर आना पड़ता है कोई कहीं से भी, आप पल्ली तरफ क्रॉसिंग जा नहीं सकते फोर लेन जाने फोर व्हीलर के द्वारा, ठीक है ना। ये उपलब्धि है विधायक जी हमारे।
ये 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 उपलब्धि आप ये कह रहे हैं, लेकिन इंजीनियर साहब आपके नजरिए में क्या उपलब्धि है जो गिनवाई है इन्होंने, जरा आप भी बताइए कि आप क्या सोचते हैं।
देखिए, सबसे पहली बात तो यही, यहाँ पे आपने इनवाइट किया था विधायक फुरकान जी को, आम आदमी पार्टी से इंजीनियर शादाब आलम को और बीजेपी से जय भगवान जी को। तो सबसे पहला मुद्दा तो ये आता है कि हमारे विधायक जी गायब कहाँ हैं कुर्सी से, विधायक जी हैं कहाँ? जनता सबसे पहले ये पूछती है, क्योंकि जो मौजूदा विधायक हैं आज जनता उनसे सवाल पूछने के लिए आई है, तो विधायक जी अपनी कुर्सी छोड़ के भाग गए।
विधायक जी दस साल से गायब है, पहले तो वो बता रहे कि कहाँ है विधायक जी, यही बता दीजिए।
असल में विधायक जी का अभी कार्यक्रम लगा हुआ है धनौरी पास के गांव में ही, तो उनका कार्यक्रम चल रहा है और सवाल ज-, का जवाब देने के लिए मैं हूँ। अब मैं आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी से पूछना चाहता हूँ एक बार 200 किलोमीटर आने में उन्हें इतनी दिक्कत हो रही है और वो चुनाव लड़ रहे हैं कलियर से, तो बार बार कैसे आएंगे जनता के लिए?
अच्छा इंजीनियर साहब ये तो कह रहे हैं कि आप बाहर ही हैं, कह रहे हैं 200 किलोमीटर एक बार आने में लगा आपको, तो फिर बार बार कैसे आएंगे आप?
ये बड़ा अच्छा सवाल है, ये वाकई में दिल खुश करने वाला सवाल है। मैं एक बात पूछना चाहूंगा, जो इनके पूर्व मुख्यमंत्री हैं हरीश रावत जी, वो अपना पहाड़ी क्षेत्र छोड़कर हरिद्वार ग्रामीण से क्यों चुनाव लड़ते हैं साहब? मोदी जी गुजरात छोड़कर बनारस से चुनाव क्यों लड़ते हैं साहब? गलत तो नहीं कह रहा मैं साहब। आप हमारे जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं वो अपने घर से चुनाव लड़के दिखाएंगे। और मैं तो कह रहा हूं, मेरे अंदर तो हिम्मत है, मैं आपके घर में आके चुनाव लड़ रहा हूं। आप अपनी विधानसभा छोड़ के लक्सर चले जाइए, लड़के दिखा दीजिए।
ये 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 बड़ी बात है। भगवान जी आपसे पास आऊं, लेकिन पहले जरा ए और बी टीम, क्योंकि ये कहते हैं कि आम आदमी पार्टी हमारी बी टीम है, कोई कहता है सी टीम है, कोई कहता है डी टीम है। अब कौन किसकी बी और ए टीम है वो भी मैं पूछ लूंगा भगवान जी आपसे। लेकिन ये बताइए, वो कह रहे हैं कि विधायक जी तो है नहीं, मैं तो चुनौती देकर आ रहा हूं, भले ही 200 किलोमीटर आ रहा हूं, मोदी जी लड़ते हैं तो दिक्कत नहीं होती, आपके हरीश रावत लड़ते तब दिक्कत नहीं होती,
वो बार बार शिकायत कर रहे हैं ना कि मैं इतनी दूर से आया हूँ।
तो शिकायत शिकायत जायज नहीं है उनकी।
मैंने मैंने इसलिए जवाब दिया है, आपको आपको आना पड़ेगा कलियर में, अगर लड़ना है तो आना पड़ेगा, तो उसकी शिकायत नहीं करनी चाहिए कि मुझे।
मैं आपको बता दूं, मैं आपको बता दूं, इंजीनियर शादाब आलम अपना घर छोड़ के आज पीरान कलियर का हो गया है। मैंने अपना घर भी बना लिया है, मेरा घर है धूम साबरी होटल के पीछे। मैं अब आ गया हूँ और मैं किसी विदेश का नहीं हूँ, मैं Uttarakhand का ही बाशिंदा हूँ। ठीक है साहब।
चलिए बाहर, यहाँ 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 ए, एक मसला, एक मसला बाहरी का भी मसला जिस पर इंजीनियर साहब ने अपनी सफाई दे दी। लेकिन अब मुझे ये बताइए कि डबल इंजन की सरकार ये कह रहे हैं कि पुल आपने नहीं बनने दिया, ये कह रहे हैं कि उपलब्धि हमारी है क्योंकि पुल हम बनवा रहे थे। शिक्षा स्वास्थ्य के मसले पर तो मैं बाद में आऊंगा, लेकिन पहले पुल की कहानी सॉल्व कर दीजिए। पुल की कहानी क्या है?
देखो मैं बता देता हूँ आपको ना, पुल की कोई कहानी नहीं है। पुल जो भी कुछ हुआ अभी अभी इन्हीं चार वर्षों में, साढ़े चार पांच वर्षों में हुआ है बीजेपी सरकार में। पिछले पांच वर्ष का कार्यकाल में क्या हुआ? जब जब वो मुख्यमंत्री, जब वो मंत्री थे यहाँ पे, मतलब उनके पास मंत्री बहुत सरकार उनकी थी, तब तब क्या हुआ ये बताइए ना। अब अब साढ़े चार, अब जो जो बन रहा है उसे कह रहे कि हमने
अच्छा, मंत्री होके पुल नहीं बनवा पाए, मंत्री होके पुल नहीं बनवा पाए वो।
आप उसके पुल के पास जाकर उस पर पत्थर लगा हुआ है, आप उस पर पत्थर देखिए किसके नाम का लगा हुआ है। ये पिछली सरकार में एक पुल तैयार हो गया था, एक पुल अभी काम चल रहा है उस पर, और ये कह रहे हैं कि क्या किया है।
अच्छा, ये कह रहे हैं कि मंत्री होकर पुल नहीं बनवा पाए। प्लीज जल्दी से, फिर मैं जनता के पास आ रहा हूं।
ये पत्थर पत्थर से कुछ नहीं होता, पुल बनना चाहिए, उस पर जनता चलनी चाहिए। पत्थर लगा दिया वो पुल हो गया क्या? वो अभी भी चल रहा क्या भाई? दस साल से चल पाया।
दस साल से पुल नहीं बन पाया, क्या क्या वाकई पुल एक मुद्दा है? पुल एक मुद्दा है। मैं एक एक करके सबके पास आऊंगा। क्या वाकई ये पुल एक मुद्दा है क्या परिन?
है ना, तो चार बजे गाड़ी लेके ना इधर को आए, दो चार पांच किलोमीटर दूर को निकल के जब आए हम, अभी भी जब आए ना हम तो इधर को घूम के तब आए हम।
लेकिन विधायक जी तो कह रहे हैं, विधायक जी तो कह रहे हैं कि हमने जो है पुल बनवाया, आप कह रहे हैं कि पुल है ही नहीं।
दस किलोमीटर बैठा जहाँ को घूम को आए।
दस किलोमीटर।
हाँ, कोई पुल की कोई सुविधा नहीं है, बिल्कुल कोई सुविधा नहीं है जी।
अच्छा, लेकिन लेकिन मसला मसला यहाँ पर भाई साहब Kissa Kursi Ka है, आप भी कुर्सी पर विराजमान होइए, थोड़ा सा पीछे हो जाइए।
जवाब देता हूँ। देखिए, जो पुल का मुद्दा बता रहे हैं और जय भगवान जी ने बताया कि पिछले पांच साल में जब सरकार थी तब क्या उपलब्धि थी। ये जो पुराना पुल देख रहे हैं आप नया बन के, ये हरीश रावत जी के टाइम पे था, उन्होंने घोषणा पे तैयार किया गया था, तो ये झूठ बोल रहे हैं। दूसरा पुल अभी जो है, दूसरा पुल जो है निर्माणाधीन है, जो वो विधायक जी जाके केंद्र सरकार से लाया, एनएचआई बता रहा है उसको, उसमें सपोर्ट है। दूसरी बात, अब ये पुल कितने दिन से बंद है? विधायक जी ने चार बार विधानसभा में क्वेश्चन लगाया। किसी भी प्रदेश का सबसे बड़ा जो न्याय स्थान होती है वो होती है विधानसभा। विधानसभा में विधायक जी ने क्वेश्चन लगाया है चारों बार, तो सरकार ने गोलमोल जवाब।
नहीं, सवाल ये है ना कि मंत्री होते हुए भी वो नहीं करवा पाए, लेकिन इंजीनियर साहब ये पुल क्यों नहीं बन पाया? मैं आऊंगा, मैं आऊंगा, प्लीज आऊंगा, एक एक करके, प्लीज एक एक करके।
मेरा, मेरा एक सवाल है, मेरा एक सवाल है, मेरा एक सवाल है हमारे विधायक जी से, मेरा एक सवाल है अपने विधायक जी से जो कुर्सी छोड़ के गायब है फिलहाल। मेरा एक सवाल है कि पूरी विधानसभा के अंदर दस साल से आप विधायक हैं, दस को आधा कर दीजिए, पूरी विधानसभा के अंदर पांच ऐसे गांव बता दीजिए जहां पे आपकी काम करने की कार्य क्षमता इतनी बेहतर रही हो कि कोई भी शिकायत ना हो। और, और मैं कहता हूं, मैं आपसे एक बात और कह रहा हूं, मैं आपसे आज सब जनता के सामने वादा कर रहा हूं, जिस दिन आम आदमी पार्टी की Uttarakhand में सरकार आएगी, जिस दिन इंजीनियर शादाब आलम विधायक बनेगा, उसके बाद, उसके बाद आप मुझे ऐसे पांच गांव बता दीजिएगा, ऐसे पांच गांव बता दीजिएगा जहां पे काम ना हुआ हो, मैं उसी दिन इस्तीफा दे दूंगा।
पांच।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट।
ओके ओके ओके, मैं मैं आप ही का सवाल लेकर जाऊं।
क्या विधायक जी, क्या विधायक जी, मैं, मैं सर्वे कराना चाहता हूं, क्या विधायक जी अपने पद से इस्तीफा देंगे? क्या विधायक जी इस्तीफा देंगे? प-, दस साल से मौजूदा विधायक है, पांच गांव ऐसे बता सकते हैं जहां पे काम किया है?
पांच गांव का पूछ रहे हैं, फिर भगवान जी आपके पास आ रहा है, वो कह रहे पांच गांव बितवाइए।
कोई ये पांच गांवों की बात कर रहे हैं, हमने छत्तीस गांव है कलियर विधानसभा के, छत्तीस के छत्तीस गांवों में काम किया है। छत्तीस ग्राम, छत्तीस ग्राम पंचायत है, छत्तीस, छत्तीस ग्राम पंचायत।
अच्छा चलिए, आंकड़े को छोड़िए, आंकड़े को छोड़िए। वो कह रहे हैं कि हर विधानसभा में काम किया है, हर विधानसभा में काम किया है। एक एक करके, एक एक करके प्लीज, मैं सबके पास आऊंगा, एक एक करके। अपना नाम बताइए,
मेरा नाम मोइन साबरी है जी।
बोलिए सवाल।
सवाल जैसे पुल का मुद्दा आपने बताया कि ये पुल जो पुराना है, पांच साल से क्षतिग्रस्त पुल है। जो व्यक्ति एक क्षतिग्रस्त पुल पर माल नहीं डलवा सकता, पुल कैसे बनवा देगा?
पुल कैसे बनवा देगा? पुल एक यहां समझ गए हम, यहाँ पुल भगवान जी बड़ा मुद्दा है। ये कह रहे हैं कि भगवान जी पुल तो, पुल तो भाजपा भी नहीं बनवा पाई, सरकार तो आपकी थी।
चावला जी, ये पुल पुल की स्थिति क्या है ये जनता आपको बता रही है, जवाबदेही किसकी है ये बताया आपको। कम से कम वो जो पुराना पुल है उसकी मरम्मत हो सकती थी तो विधायक जी कर सकते थे, और वो भाजपा को दोष देना गलत है। जो भी कार्य हो रहा है भाजपा सरकार में ही हो रहा है, ये गलत बोल रहे हैं।
अच्छा, ए, एक सेकंड, एक सेकंड, ये तो रही मसला पुल का, लेकिन एक और महत्वपूर्ण बिंदु पर आ रहा हूं मैं, एक और महत्वपूर्ण बिंदु जो कि आपकी विधानसभा से जुड़ा है। अब, अब विधायक प्रतिनिधि, क्योंकि विधायक जी यहां पर मौजूद है नहीं, और विधायक जी को भी मैं भी दस साल से जानता हूं, लेकिन मुझे एक बात बताइए कि कलियर विधानसभा में यह आवाम जानना चाहेगी कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में आपने कौन सी उपलब्धि हासिल की? स्वास्थ्य के क्षेत्र में।
स्वास्थ्य के क्षेत्र में यहाँ पे सबसे बड़ा मेडिकल, मेडिकल जो है हॉस्पिटल बन के तैयार होने वाला, बिल्डिंग तैयार है उसकी।
अच्छा, पुल भी, पुल भी बन रहा है, पुल भी बन रहा है और अस्पताल भी बन रहा है, पुल भी बन रहा है और अस्पताल भी बन रहा है।
जी।
ये कह रहे हैं कि पुल भी बन रहा है, अस्पताल भी। बड़ा अस्पताल कौन सा?
साहब एक मिनट, एक मिनट, जब जनता चुनाव, जब जनता ने आपको चुना और चुनने के बाद आपको मौका दिया, दूसरी बार भी मौका दिया, तो आप मुझे एक बात बताइए, क्या एक ब्रिज पांच साल में बनता है? मैं बीजेपी और कांग्रेस दोनों से पूछना चाहूंगा, क्या कोई शेड्यूलिंग है, क्या कोई तरीका है, क्या कंस्ट्रक्शन की क्वालिटी का ये तरीका है, क्या कंस्ट्रक्शन करने का ये तरीका है कि एक ब्रिज को पांच साल लगेंगे? तो इस पूरे हिंदुस्तान के डेवलपमेंट को तो मुझे लग रहा है।
लेकिन आप कौन से स्वास्थ्य केंद्र की बात कर रहे हैं? स्वास्थ्य केंद्र की, एक सेकंड भाई साहब, यहां नारेबाजी नहीं, नहीं नहीं नहीं, एक सेकंड, नारेबाजी नहीं। यहां मसला स्वास्थ्य का है, जिस मसले को लेकर, जिस मसले को लेकर मैं सवाल उठा रहा हूं कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में आपने क्या किया, स्वास्थ्य के क्षेत्र में आपने क्या उपलब्धि हासिल की। मैं भाई साहब एक एक करके सबके पास।
मेरा नाम रा, राव मशकूर, बठेड़ी राजपुतान। हम तो यूं कह रहे हैं, जो पूरे हज कमेटी का उद्घाटन हुआ था यहाँ, अब से बीस साल पहले हुआ था। अब से बीस साल पहले नरेंद्र तिवारी इस पुल की घोषणा कर गए थे जो नया बना। जो फुरकान विधायक की योजना में दस साल में एक पुल नहीं बन पाया, तो क्या चीन की दीवार पर काम करेंगे जा गए हैं? जो दस साल में पुल नहीं बना, ये क्या काम करेंगे? वो हॉस्पिटल बता रही स्वास्थ्य का बंद पड़ा, दस साल में होता तैयार नहीं हुआ। बुनियादी यो विकास अजी कहाँ से बना दिया, क्या बना दिया, एक दिखा दो।
ये तो कह रहे हैं कि अस्पताल बना दिया, एक अस्पताल दिखा दो। ये कह रहे हैं एक अस्पताल बता दो, एक अस्पताल जो विधायक जी ने बनाया।
कलियर, कलियर के अंदर ही है। अभी, अभी ये मेरे साथ चले, मैं दिखाऊं इनको।
नाम बताइए ना, मैं पूछ लूंगा, यहाँ पब्लिक बैठी हुई है, कलियर की पब्लिक है, मैं पूछ लेता हूँ कौन सा अस्पताल है। ए, एक एक करके भाई साहब, एक एक करके।
जी। स्वास्थ्य के क्षेत्र में सबसे ज्यादा काम विधायक जी ने किया। कोरोना काल में जो हालत थी ना स्वास्थ्य में, जी
मैं आ रहा हूं आपके पास।
बता रहे ना, चल रहा किराए पे। कलियर के अंदर ये रहा, यहीं, यहीं पे थोड़ी दूर पे ही स्वास्थ्य केंद्र है, यहीं पे उसके अंदर सारी सुविधाएं उपलब्ध हैं। एम्बुलेंस दी गई और सारी बहुत सारी सुविधाएं स्वास्थ्य की।
पब्लिक क्या सोचती है, पब्लिक क्या कह रही है? कह रहे हैं कि स्वास्थ्य के क्षेत्र में आइए, क्या कह रहे हैं आप? सामने आइए ना, रण में आइए, नाम भी बताइए।
मेरा नाम राशिद अली है। विधायक जी स्वास्थ्य के मामले में इतने एक्टिव है, अगर आप हमारे साथ मार्केट में चलोगे तो आयुर्वेदिक जो है वो किराए पे चला रखा, छह सौ रुपए महीना दरगाह को दे रहे हैं दुकानों में। अब आप देख लो, एक स्थान एक जगह देने के लिए भी विधायक जी की इतनी हिम्मत नहीं है कि वो जगह ही दे दे।
अच्छा, तो यानी किराए पे मसला चल रहा है यहाँ, मसला किराए पे चल रहा है। आप कह रहे हैं अस्पताल बना दिया, किराए पे चल रहा है, ये कह रहे हैं किराए पे।
विधायक जी ने प्रदेश का प्रथम यूनानी मेडिकल कॉलेज, जिसका प्रथम चरण का बजट जारी कर दिया गया था, भाजपा सरकार ने उसे भी पक्षपात के कारण आज तक पेंडिंग में डाला हुआ है।
ये मसला सारा बीजेपी पर ही डाल देते हैं। भगवान जी ये समझ में नहीं आती है, कह रहे हैं कि सब कुछ बीजेपी ने रोक दिया।
जब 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 सब कुछ बीजेपी को करना है तो बीजेपी का विधायक बनाइए यहाँ से। जब तुम कुछ कर नहीं पा रहे हो, कर क्या रहे हो आप लोग यहाँ?
करना करना बीजेपी ने, बीजेपी का विधायक बनाइए। लेकिन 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 एक और महत्वपूर्ण सवाल, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, एक एक करके। अब मसला आ गया, मैंने यहां का सबसे बड़ा मुद्दा पुल मुद्दा, दूसरा मुद्दा स्वास्थ्य का मुद्दा। अब मैं आता हूं एक और महत्वपूर्ण मुद्दे पर जो कलियर का ही मुद्दा है, वो आप लोगों के भविष्य से जुड़ा हुआ मुद्दा है। मैं ये कहता हूं कि अगर कुछ परिवर्तन करना है तो शिक्षा को बढ़ावा दीजिए, वो सबसे महत्वपूर्ण है। तो शिक्षा के क्षेत्र में कलियर के लिए विधायक जी ने क्या किया, अब उसका हिसाब भी लेते हैं। एक सेकेंड, एक सेकेंड, क्या किया विधायक जी ने?
कलियर के अंदर कलियर के अंदर इंटर कॉलेज बनाया। कलियर विधानसभा के अंदर चार इंटर कॉलेज बनाए लड़कियों के, और रेडी बिल्कुल बिल्डिंग और शिक्षा भी पढ़ाई भी तैयार है उसके
इंटर कॉलेज लड़कियों के चार। ये समझ नहीं आ रहा है सब कुछ अभी बन रहा है या फिर दस साल में अभी सब कुछ रेडी है।
साल में केवल केवल ये काम दस साल के अंदर हुए। आप भंवरी जाकर देखिए, भंवरी हमारी विधानसभा में पड़ता है और इंग्लिश मीडियम सरकार की तरफ।
डिग्री कॉलेज का क्या हुआ साहब? डिग्री कॉलेज बताइए।
सर डिग्री कॉलेज हमारी विधानसभा में एक डिग्री कॉलेज हमने तैयार किया है, 2017 से तैयार है, पढ़ाई चल रही है उसके अंदर।
अच्छा, यानी ये कह रहे हैं कि शिक्षा के क्षेत्र में कोई दिक्कत नहीं है, शिक्षा के क्षेत्र में हमने बहुत काम किया है।
देखिए, सबसे पहली बात तो मैं ये कहना चाहूंगा, मैं ये कहना चाहूंगा कि विधायक जी यहाँ पर नहीं आए, उनको आज बिजी थे वो, तो मैं खुद इनवाइट कर रहा हूँ। समय वक्त बता दें, समय वक्त बता दें वो कब आ सकते हैं, वो अपना वक्त बता दें, मैं उनके साथ डिबेट करने के लिए तैयार हूँ।
चलिए ठीक है, मैं मैं यहां से यहां से इंजीनियर साहब कह रहे हैं कि सच क्या है झूठ क्या है, एक चुनौती दे रहे हैं इंजीनियर साहब कह रहे हैं। एक एक करके प्लीज, मैं आप लोगों के मुद्दे उठाने के लिए आया हूं, प्लीज एक एक करके, एक एक करके। बस मैं ये कह रहा हूं कि आप लोगों के स... एक सेकेंड, ओके ओके, जंग नहीं लड़नी है हमें, हमें चर्चा करनी है, चर्चा के जरिए रास्ता निकलेगा। मैं मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि मसला शिक्षा स्वास्थ्य का है और ऐसे में विधायक जी का दावा है। अब मुझे एक बात बताइए, आप क्या सोचते हैं कलेर की विधानसभा में जो काम किया है विधायक जी ने, वो कह रहे हैं कि आप जीत की हैट्रिक पक्की है,
बिल्कुल भी नहीं है एंट्री, कुछ भी नहीं करा इन्होंने। ना बंदों को पूछा, हर गली में चले जाओ, इनका तो पुरखान जी का बस नाम लेना, भगवान बचाए इन लोगों से।
क्यों भगवान क्यों बचाए?
किया ही नहीं इन्होंने कुछ लिए जनता के लिए कुछ नहीं।
अब आप भगवान कह रहे हैं तो भगवान जी तो यही है, आप भगवान जी का नाम ले रहे हैं, भगवान जी तो यही है।
दरअसल क्या है, जो वैश्विक महामारी कोरोना है आई, उसमें बीजेपी के कार्यकर्ता के अलावा मैं तो यहाँ पे रहा हूँ, विधानसभा चुनाव लड़ा है, उसके बाद मैंने दो बार लॉकडाउन लगा, मैं एक प्रत्येक गांव में गया हूँ, ये मैं दावे से कह सकता हूँ। इसी में पिरान कलियर नगर पंचायत में मैं भी लगभग अस्सी परसेंट लोगों से मैंने बात की होगी, ये पता कर सकता हूँ जनता साहब। और मेहनत की और जो भी किया है, जो भी किया है कोरोना महामारी में भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ता के अलावा किसी ने कुछ नहीं किया है।
ये तो कह रहे डिग्री कॉलेज बना दिया हमने, कॉलेज, कॉलेज बना दिया, कॉलेज बना दिया।
कोरोना पॉजिटिव थी, मेरे गांव में कुछ नहीं आया था और हर बंदे भूखे मरे थे और पूरा लॉकडाउन लगा हुआ था, वहां पर कोई नहीं आया।
ये, ये मसला, एक मसला मैं और उठा रहा हूं, अभी अभी पर्ची आई मेरे पास, एक मसला और उठा रहा हूं, क्योंकि देखिए जवाब सत्ता के पास होता है, राष्ट्रवाद के नाम पर तो आपस में टकरा दो, लड़ा दो, भिड़ा दो वाले बहुत है, लेकिन असली नजरिया पत्रकारिता का मेरी नजर में यह है कि सवाल सत्ता के पास होता है, विधायक के पास होता है, सवाल का जवाब। अब एक अभी मेरे पास आया हकीमपुर तुरा, कोई जगह है क्या? हकीमपुर तुरा, हकीमपुर तुरा गांव है। हकीमपुर तुरा में जल भराव की समस्या बहुत है, क्या ये सच है या झूठ है? सच है, जल भराव रहता है, पानी कीचड़ कीचड़ सब कुछ, सब कुछ। ये, ये मन, ये पर्ची आई मेरे पास, मैंने वही सवाल।
जी जी, कलियर विधानसभा में अगर कहीं जल भराव है तो वो जगह विवादित होगी, बिना विवादित जगह के कहीं भी जल भराव का कोई मसला नहीं है।
ये तो कह रहे विवादित जगह है जहां पर जल भराव है, कह रहे विवादित जगह है वो।
तो विधायक जी के, जो विधायक जी का पेट्रोल पंप है उसके सामने जो रोड है वो भी विवादित जगह में है क्या? जरा जाके देखिए पानी कितना खड़ा है, अभी गंदगी कितनी है, जरा पूछना चाहूंगा मैं।
विधायक जी के घर के बाहर कह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि घर के बाहर ही विवादित जगह है क्या?
कहाँ?
घर के बाहर।
<laughs> ये, ये तो इन्हें झूठ बोलने की आदत है। कलियर विधानसभा में अगर कहीं जल भराव है या कहीं कोई दिक्कत आ रही है सड़क की तो वो विवादित जगह होगी, उसके अलावा कहीं भी।
इंजीनियर साहब कह रहे हैं कि विधायक के घर के बाहर की जगह है।
विधायक जी ने सिर्फ बातें की हैं और बातें भी नहीं करनी आती। अगर बातें करनी आती तो सामने होता है जनता के। आज हकीकत बात यह है, बातें भी करनी नहीं आती। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, सबसे पहली बात तो यह है कि देखिए जो हमारे विधायक जी हैं उनको जनता के सामने आना चाहिए, जवाब देने चाहिए। और रही बात बीजेपी की, मैं आपको बता दूं जिन्होंने तीन बार अपने मुख्यमंत्री चेंज कर दिए हो, वो क्या विधायक बन के करेंगे जिनकी सत्ता अभी है, जिनकी सत्ता अभी है, जिनकी सरकार है, उन्होंने अभी तक कुछ नहीं
तीन तीन। अच्छा, ये कह रहे हैं कि पहले, पहले बीजेपी के पास, पहले बीजेपी के पास थ्री जी होती थी। कौन सी? थ्री जी, थ्री जी कौन सी होती थी? थ्री जी, खंडूरी जी, निशंक जी, कोश्यारी जी। अब हो गई सिक्स जी, त्रिवेंद्र जी, तीरथ जी और धामी जी। ये कह रहे हैं ये आपकी उपलब्धि है, ये मुद्दा है, ये सिक्स जी हो गई आपकी।
भारतीय जनता पार्टी के पास कार्यकर्ता कमी नहीं है। अब आम आदमी पार्टी क्या कहे, केजरीवाल जी एक ही है ना बस, हमारे पास कोई जी की कमी नहीं है। वहाँ हमारे पास एक लंबी फौज, एक मिनट एक मिनट, एक मिनट, हमारे पास कार्यकर्ता की फौज है और हमारे भारतीय जनता पार्टी प्रत्येक कार्यकर्ता मुख्यमंत्री बनने के लायक है। आपके यहाँ कुछ है ही नहीं तो क्या करोगे आप?
सबको मुख्यमंत्री बना देंगे आप, सब, किसी को भी मुख्यमंत्री बना सकते हैं।
किया। साहब इनकी सिक्स जी हो, इनकी सिक्स जी हो या हंड्रेड जी हो, दिल्ली के अंदर जिस सरकार ने, कांग्रेस सरकार ने पंद्रह साल राज किया है, वहां पे आज उनका एक भी विधायक नहीं है दिल्ली के अंदर। आप ये बता दिए पश्चिम बंगाल के अंदर जिसके चालीस विधायक थे उसका जीरो विधायक है कांग्रेस का। और रही बीजेपी की बात, पूरी हिंदुस्तान के मिनिस्टर से लेके एमएलए से लेके एमपी से लेके दिल्ली के अंदर पड़े थे साहब, तो भी आम आदमी पार्टी की सरकार आई है। एक आदमी के अंदर इतना दम है केजरीवाल के अंदर।
अच्छा, मुझे एक सवाल का, ठीक है मैं आपकी बात समझ गया, लेकिन इंजीनियर साहब एक बात तो बता दीजिए, आप दिल्ली में बहाना मारते हैं कि भैया हमारे हाथ नहीं, कल को यहाँ आ गया फिर आप कहेंगे कि भैया हमारे हाथ में कुछ है नहीं, फिर?
साहब कुछ हाथ में नहीं है तो बिजली के क्षेत्र में काम किया है, कुछ हाथ में नहीं है तो शिक्षा के क्षेत्र में काम किया है, कुछ काम कुछ हाथ में नहीं है तो रोजगार के क्षेत्र में काम किया है, कुछ हाथ में नहीं है तो स्वास्थ्य के क्षेत्र में काम किया है ना। जब हाथ में नहीं है तो इतना काम कर दिया।
अच्छा, हाथ में नहीं है, ओके ओके। ए, एक एक महत्वपूर्ण सवाल, एक महत्वपूर्ण सवाल, सवाल ये है कि ये कह रहे हैं कि भैया आपने छह चेहरे बदल दिए, छह छह मुख्यमंत्रियों की बात कर रहे हैं आप, इस बार तो थ्री जी और आ गई, लेकिन ये कह रहे हैं कि हमारा चेहरा बिल्कुल साफ है, लेकिन कांग्रेस में स्थिति साफ नहीं है अभी भी। कांग्रेस में क्या साफ है बताइए?
साफ है, हरीश रावत जी हमारे यहाँ चेहरा है के लिए।
हरीश रावत चेहरा है भाई साहब?
जी मैं ऑन द ऑन मन से कह रहा हूँ, ऑन हरीश रावत जी चेहरा है।
ऑन रिकॉर्ड बोल रहे हैं आप, हरीश रावत चेहरा है? हरीश रावत, मैं तीसरी बार पूछ रहा हूँ,
हरीश रावत तीसरी बार भी हरीश रावत जी चेहरा है, सबकी चाहत हरीश रावत।
सबकी चाहत हरीश रावत है। ये कह रहे हैं कि हरीश रावत चेहरा है, लेकिन यहाँ के मुद्दे क्या है और क्या कुछ कहना चाहिए?
जी इनके पास तो चेहरा है नहीं है कि इक्यावन साल का नेता हो राहुल गांधी, युवा बता रहे हो उसे, इक्यावन साल का युवा, और वो टू जीरो से सफाया हुआ। आप सबको पता है कि किस बेस पे आप मुख्यमंत्री का चेहरा बना रहे हैं, बताइए आप किस बेस पे मुख्यमंत्री का चेहरा बना रहे हैं, किस आधार पर? दो जीरो
ये कह रहे हैं हरीश रावत, ये कह रहे हैं हरीश रावत चेहरा है।
चेहरा, जब इनके पास कोई चेहरा है ही नहीं।
अच्छा, हरीश रावत चेहरा है तो हरीश रावत तो खुद यहाँ से चुनाव हार गए, हरीश रावत तो खुद यहाँ से चुनाव हार गए, क्या मानते हैं आप हरीश रावत चेहरा है कांग्रेस में?
नहीं, मैं कांग्रेस की बात कैसे करता हूँ? हरीश रावत जी क्या चेहरा होंगे? पिछले बार चेहरा थे, दो दो चुनाव एक बार हारे, तो और क्या क्या होंगे चेहरे हो?
अच्छा, वो फुरकान जी के लिए चेहरा होंगे, ये कह रहे हैं फुरकान जी के लिए चेहरा हो सकते हैं।
नहीं, हरीश रावत जननायक है, सबके लिए काम किया है उन्होंने, और जन जन का जो विकास अगर किया है तो हरीश रावत ने। उनकी हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, दलित, हर हर आदमी जो इज्जत करता है।
चलिए पहले कांग्रेस में क्लियर करवा दीजिए हरीश रावत चेहरा है या नहीं। तो कलियर विधानसभा सीट के कौन कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिस पर हम चर्चा कर रहे हैं? जनता की सोच, जनता की राय लगातार हम तमाम विधानसभाओं पर ले रहे हैं, लेकिन कलियर विधानसभा में इस बार किसका सिक्का चमकेगा, आज सवाल यही है। ये तमाम मुद्दे जो जनता के मुद्दे हैं, अब आपसे जानना चाहेंगे कलियर का सबसे बड़ा मुद्दा आपको कौन सा लगता
कलियर का मुद्दा विकास का है। फुरकान विधायक ने पूरा विकास किया है यहाँ पर, स्वास्थ्य के बारे में भी, शिक्षा के बारे में भी।
है? लेकिन इंजीनियर साहब कह रहे हैं कुछ किया नहीं है, बीजेपी कह रही है कुछ किया नहीं है।
बनाया है, यूनानी कॉलेज, मेडिकल कॉलेज तैयार है, लेकिन पैसे नहीं मिले। बात यह है आईटीआई के लिए जगह नहीं दी इन्होंने, सब कुछ हुआ हुआ यहाँ पर।
अच्छा, ये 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 हज हज ऑफिस का भी
सुनो, अमली यहाँ से कलियर विधानसभा में आता, अमली में बिजली घर बनाया, पिरान कलियर में बिजली घर बनाया, यूनानी मेडिकल कॉलेज का वो सब इन्होंने बजट रोक रखा है, क्यों नहीं बजट चालू?
बजट रोक रखा है। भगवान जी, आप बार बार ये कह रहे हैं कि आप लोगों की वजह से कलियर का विकास नहीं हो रहा।
अरे
नहीं नहीं, भारतीय जनता पार्टी वही तो विकास नहीं हो रहा, ये गलत बोल रहे हैं, इन्होंने कुछ नहीं किया। अब चुनाव नजदीक आए तो सब कुछ अब तैयार हो गया इनका, यूनानी कॉलेज भी तैयार होगा, डिग्री कॉलेज भी तैयार होगा, जबकि इनकी स्थिति है विकास की। विधायक जी का पेट्रोल पंप है, वहाँ कोई विवाद नहीं है, वहाँ दो दो फुट पानी भरता है।
देखिए देखिए, बहुत अच्छी बात ये है कि आपके सामने आपके सामने चेहरे हैं, आपके सामने चेहरे हैं। मैं आ रहा हूं, मैं आ रहा हूं, एक एक करके, एक एक करके प्लीज। आपके सामने चेहरे हैं। अब मैं एक सवाल पूछ रहा हूं, अब मैं एक सवाल पूछ रहा हूं तीनों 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 चेहरों से मैं एक सवाल पूछ रहा हूं कि आपको जनता वोट क्यों दे? मैं शुरुआत इंजीनियर जी से करता हूं। इंजीनियर जी, आप यहां से खड़े होकर यह बताइए कि आप पिरान कलियर के लिए ऐसा कौन सी सौगात लेकर आएंगे या अपनी पहली कलम से ये कहेंगे कि भैया मैं कलियर के लिए ये करके दिखाऊंगा जो अब तक नहीं हुआ।
एक तो
एक एक वादा बताइए।
पहले तो आपसे एक रिक्वेस्ट है, माइक लेके भागिएगा मत, पूरी बात सुनिएगा मेरी, और मेरी जनता से भी अपील है। सबसे पहली सौगात यहाँ के लिए होगी कारोबार, क्योंकि यहाँ के जब से Uttarakhand बना है, जब से Uttarakhand बना है, उस Uttarakhand बनने के बाद 21 साल से 21 साल से यहाँ पर कोई भी इंडस्ट्रीज नहीं आई है। इस पिरान कलियर विधानसभा के अंदर कोई भी इंडस्ट्रियल एरिया नहीं कटा है, मैं आपको बता दूं। दूसरा, महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए यहाँ पे ना तो कोई रोजगार की व्यवस्था है, ना कोई शिक्षा की तरीके की व्यवस्था है, मैं आपको बता दूं। इसके अलावा यहाँ पर स्वास्थ्य को लेकर साहब, यहाँ पर आज भी घोड़े तांगे चलते हैं, मैं आपको बता दूं।
यानी स्वास्थ्य स्वास्थ्य और शिक्षा के क्षेत्र में और खास तौर पर रोजगार, आपका कौन सा मुद्दा होगा?
देखो, पिरान कलियर विधानसभा में मुख्य मुद्दा जो है, यहाँ पे तो पानी की व्यवस्था भी नहीं है पीने की। सबसे पहले तो पीने
आप क्या करेंगे अगर जनता आपको चुनती है?
मैं मैं जो करूंगा वो जनता के सामने होगा, स्वास्थ्य सेवाएं ठीक करूंगा और ये जो सड़क की आवागमन की स्थिति है ठीक करूंगा, और मैं करूंगा ही निश्चित रूप से। मैं कर भी रहा हूँ, पक्का साहब चला देंगे, बंद तो चला देंगे।
आप पुल बना देंगे, पुल बना देंगे, चला देंगे। आप क्या करेंगे इस बार ये बता दीजिए। आपने कहा हमने विकास किया, आप क्या
जी, हमने जो बीजेपी की सरकार में हमारे काम रुके, वो काम जो है ऊपर वाले ने चाहा सरकार आएगी कांग्रेस की, और वो टोटल काम जो रुके हुए काम है,
बताइए ना कि इसके बाद आपने कहा कि हमने इतने विकास कर दिए, आप क्या करके दिखाएंगे?
जो भी जनता के लिए, जो भी जनता हमसे डिमांड करेगी वो हर काम हम करेंगे जनता के लिए। जी, हमारे लिए प्राथमिकता जनता के लिए जो है स्वास्थ्य में जो थोड़ी बहुत कमी है उसे हम सुचारू चालू करेंगे।
ठीक ठीक ठीक।
एक सेकंड, ये आप हज कमेटी देख रहे हैं,
हज हज कमेटी दिखा दीजिए बेची जल्दी से।
ये कांग्रेस की सरकार में हज कमेटी बनी थी और चालू हुई। आज बीजेपी की सरकार है, इसमें ताला लगा पड़ा है, बंद पड़ी है।
अच्छा, ये सफेद हाजी बना दिया आपने हज कमेटी। तो ये ये तमाम मुद्दे थे, ये तमाम मुद्दे थे। देखिए विषय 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 जो है वो काफी इसलिए गंभीर है क्योंकि कलियर जो है वो सबसे अहम मुद्दा इसलिए क्योंकि यहाँ पर जीत की हैट्रिक की बात है। तो यहाँ यहाँ जो कलियर की बात कर रहे हैं, वाकई इस बार जीत की हैट्रिक पाएंगे। और कौन सा मुद्दा है जिसके बल पर इंजीनियर साहब कह रहे हैं कि इस बार आम आदमी पार्टी इनके अरमानों पर झाड़ू फेर देगी, और ये कह रहे हैं कि इस बार जो कीचड़ है जहां पर फुरकान साहब ने जल भराव कर रखा है वहां पे कमल खिल के दिखाएगा। तो क्या वाकई कलियर की सीट पर इस बार कुछ नया होगा?
एक और नई विधानसभा सीट पर करेंगे मुलाकात। फिर आज मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तर।